स्वागत है आप सबका एक बार फिर से vidhyakulam online classes में। आज की क्लास में हम जानने वाले हैं पूर्ण वर्ग संख्या क्या होती है, पूर्ण वर्ग संख्या कैसे पहचानें, कोई संख्या पूर्ण वर्ग है तो किसका वर्ग है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, मैथ में कुछ भी रटना नहीं होता है, केवल नाम से ही सब कुछ समझ में आता है कि क्या है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे वर्ग, तो वर्ग का मतलब क्या होता है? वर्ग का मतलब समझ लीजिए जोड़ा। वर्ग का मतलब क्या होता है? जोड़ा। यानी कोई भी संख्या है अगर जोड़े में लिखी है और इन दोनों का आपस में गुणा है तो यही जोड़ा कहलाता है वर्ग। यही जोड़ा क्या कहलाता है? वर्ग। जैसे दो का दो बार हमने गुणा कर दिया और इसको हम इस तरह से लिखते हैं ऊपर। जैसे हमने कहा कि बताइए तीन को अगर हमने तीन को दो बार गुणा कर दिया, यानी जोड़े में लिख करके कर दिया गुणा, और इसको हम ऐसे लिखते हैं तीन का वर्ग, तो यही तो वर्ग होता है। अब पूर्ण का मतलब होता है पूरा पूरा। पूर्ण का मतलब क्या हुआ? पूरा पूरा। यानी अगर पूरा पूरा जोड़ा बन जाए तो वो संख्या कहलाएगी पूर्ण वर्ग। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऐसे लिखा है दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच। तो बताइए क्या ये संख्या पूर्ण वर्ग है? तो आप कहेंगे जोड़ा बनाना है हमको, किसका? दो दो का। तो देखिए ये एक जोड़ा बन गया, ये एक जोड़ा बन गया, ये एक जोड़ा बन गया, तो जोड़ा बन जाए पूरा पूरा, पूरा पूरा जोड़ा बन गया, तो यही होता है पूर्ण वर्ग। पूरा पूरा जोड़ा बन गया मतलब पूर्ण वर्ग हो गया। तो अब आप कहेंगे कि इस तरह का फॉर्म तो चलिए हम कर लेंगे, लेकिन जब हमसे क्वेश्चन ऐसा पूछेगा कि छत्तीस एक पूर्ण वर्ग संख्या है तो उसको कैसे करेंगे? तो देखिए आपको करना क्या है, आपको इसको इस रूप में तोड़ करके लाना है। तो इस रूप में कैसे तोड़ते हैं, देखिए इस रूप में हम लोग तोड़ने के लिए छत्तीस को लिखेंगे, जो भी संख्या होगी उसको लिखेंगे और ऐसे सिंपल सा एक लाइन खींचते हैं और ऐसे लिखते हैं लाइन खींच करके। अब जिस संख्या से भाग जाता है उससे भाग देंगे। हमेशा ध्यान रखिएगा शुरू किससे करते हैं? दो से। दो से शुरू करेंगे, फिर तीन से करेंगे, फिर पाँच से करेंगे, फिर सात से करेंगे, फिर ग्यारह से, फिर तेरह से, इस तरह से करते हैं। उसी संख्या से भाग देंगे जिससे पूरी पूरी कट जाएगी और जब तक कटती रहेगी तब तक भाग देखते रहेंगे। देखिए कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पर सबसे पहले बारी किसकी? दो की, तो हम दो से इसमें भाग लगाएंगे और जितनी बार भाग जाता है ना उसको यहाँ लिखते हैं। कितनी बार भाग जाएगा, तो देखिए दो का भाग छत्तीस में करेंगे तो दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह, अठारह बार चला गया। अभी जब तक भाग जाता जाएगा दो से तब तक भाग देते रहेंगे। अभी देखिए इसमें फिर से जाएगा ना, दो से जाएगा कितनी बार? नौ बार, दो नहीं अठारह। अब क्या दो से जाएगा? नहीं जाएगा। किससे जाएगा? बारी किसकी आई? तीन की, तो तीन से भाग लगाइए कितनी बार? तीन बार, तो तीन त्रिका नौ। फिर किससे जाएगा? फिर तीन से जाएगा, तीन एक कम तीन, खत्म हो गया ना। जहां खत्म हो जाए बस वहीं एक आ जाना चाहिए, तब तक आपको भाग देते रहना। अब हमारा काम क्या हुआ? अब हमारा देखिए इस रूप में बनाना है, तो देखिए इस रूप में ये बन गया। कैसे? इसको हम ऐसे लिखेंगे दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन, यानी ये दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। देखिए ये जोड़ा बन गया ना, ये एक जोड़ा बना, एक जोड़ा ये बना, यानी पूरा पूरा जोड़ा बन गया। अब पूरा पूरा जोड़ा बन जाए तो संख्या कैसी है, पूर्ण वर्ग संख्या है। तो क्या छत्तीस एक पूर्ण वर्ग संख्या है? तो बिल्कुल है। और किसका वर्ग है, अगर हम पूछ लें किसका वर्ग है, तो देखिए यहाँ पर इस जोड़े में से एक आपको बाहर निकालना है, इस जोड़े में से एक बाहर निकालना है। तो ये किसका जोड़ा है, दो का जोड़ा है, तो एक दो बाहर निकाल लीजिए। ये किसका जोड़ा है, ये तीन का जोड़ा है, तो एक तीन बाहर निकाल दीजिए और बस इनका गुणा कर लीजिए, कितना आ गया, छः। तो ये किसका वर्ग है, छः का वर्ग है। देखिए छः का वर्ग छत्तीस होता है ना। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन को करेंगे। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला कह रहा है क्या अड़तालीस एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो कैसे करेंगे, अड़तालीस को पहले हम इस रूप में लेकर के आएंगे। तो देखिए कह रहा है क्या अड़तालीस एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग अड़तालीस के अभाज्य गुणनखंड करेंगे। पहले किससे भाग देंगे, पहले हम दो से भाग देंगे। तो देखिए दो से भाग देंगे तो ये कितनी बार जाएगा, दो दूना चार और दो चौको आठ। फिर किससे भाग देंगे, फिर दो से भाग देंगे, तब तक भाग देंगे जब तक जाता चला जाए। कितनी बार गया, बारह बार, जितनी बार जाए उसको यहाँ लिखते हैं। फिर दो से भाग देंगे, कितनी बार गया, छः बार। फिर दो से भाग देंगे, कितनी बार गया, तीन बार। फिर तीन से भाग देंगे, कितनी बार गया, एक बार। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जोड़े बनाते हैं। तो देखिए ये एक जोड़ा बन गया, ये एक जोड़ा बन गया, लेकिन क्या ये एक जोड़ा बना? नहीं, ये अकेला रह गया। तो फिर क्या ये पूरा पूरा जोड़ा बन पाया? नहीं ना। तो अगर पूरा पूरा जोड़ा बन पाए तो पूर्ण वर्ग संख्या, और पूरा पूरा ना बन पाए तो पूर्ण वर्ग नहीं है। तो अब हमें बताइए क्या अड़तालीस एक पूर्ण वर्ग संख्या है? तो एक अड़तालीस एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, और पहली वाली छत्तीस जो थी वो एक पूर्ण वर्ग संख्या थी। देखिए यहाँ से अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या नौ सौ एक पूर्ण वर्ग संख्या है, और है तो किसका है? तो पहले हम देखेंगे क्या नौ सौ एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो कैसे निकालेंगे हम लोग, नौ सौ को पहले फैक्टर कर लेंगे। तो नौ सौ को पहले गुणनखंड करिए, तो भाग किससे करेंगे, पहले हम लोग भाग करेंगे दो से। तो पहले देखिए दो से भाग किया तो कितना आया, दो चौको आठ, दो पंचे दस, साढ़े चार सौ। फिर भाग किससे करेंगे, फिर दो से करेंगे, तो हो जाएगा दो दूना चार, दो दूना चार, दो पंचे दस। अब दो से जाएगा क्या, नहीं जाएगा, किससे जाएगा, तीन से बारी, तीन से करेंगे तो देखिए तीन सत्ते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह। फिर किससे करेंगे, फिर तीन से करेंगे, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह। अब किससे करेंगे, तीन से जाएगा क्या, तीन से नहीं जाएगा, किससे जाएगा, पाँच से। पाँच से करेंगे पचम पच्चीस। फिर किससे करेंगे, पाँच से करेंगे, पाँच एकम पाँच। अब आप इसको गुणा करके मत लिखिए, यहीं से देखिए जोड़ा बनाइए। ये देखिए दो का एक जोड़ा बना, यहाँ से तीन का एक जोड़ा बना, यहाँ से पाँच का एक जोड़ा बना, ठीक है।
तो अब ये पूरा पूरा जोड़ा बन गया ना। जोड़ा अगर पूरा पूरा बन जाए तो मतलब पूर्ण वर्ग, और पूरा पूरा ना बने तो मतलब पूर्ण वर्ग नहीं है। तो एक चीज़ तो हमने निकाल ली कि ये संख्या पूर्ण वर्ग है नौ सौ। अब पूछ रहा है किसका वर्ग है, तो वर्ग निकालने के लिए क्या करते हैं, जोड़े में से एक बार। तो देखिए इस जोड़े में से दो में से ये दो बाहर, इस तीन के जोड़े में से एक तीन बाहर, इस पाँच के जोड़े में से एक पाँच बाहर। अब इनका गुणा कर लीजिए, किसका, दो का और इस तीन का और इस पाँच का, तो कितना हुआ, दो तीन छः पंचे तीस, कितना हुआ तीस। तो ये किसका वर्ग है नौ सौ, ये किसका वर्ग है, तीस का वर्ग है। बात समझ में आ गई। तो ये वाला क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया कि नौ सौ एक पूर्ण वर्ग संख्या है और किसका वर्ग है, ये तीस का वर्ग है। ठीक है, अब देखिए यहाँ से अगला क्वेश्चन कह रहा है दशमलव में, कह रहा है एक दशमलव नौ छः एक पूर्ण वर्ग संख्या है, अगर है तो किसका वर्ग है। तो एक दशमलव नौ छः, तो देखिए दशमलव आप भूल जाइए, दशमलव भूल जाइए। एक सौ छियानवे को अगर आप करिए तो बताइए कैसे करेंगे। एक सौ छियानवे को कहेंगे सर हम फैक्टर कर लेंगे ऐसे, और एक सौ छियानवे का सीधे फैक्टर जब करेंगे तो पहले किससे भाग लगाएंगे, दो से। कितनी बार गया, दो नहीं अठारह, दो अट्ठे सोलह। फिर फिर दो से भाग लगाएंगे कितनी बार, दो चौको आठ, दो नहीं अठारह। अब क्या दो से जाएगा, नहीं। तीन से जाएगा, नहीं। पाँच से नहीं, सात से, सात से अब जाएगा, सात सत्ते उनचास, फिर सात से एक बार। अब जोड़ा बनाइए, देखिए ये एक दो का जोड़ा बन गया और ये एक सात का जोड़ा बन गया। इस दो में से एक दो बाहर, इस सात के जोड़े में से एक सात बाहर। तो पूर्ण वर्ग है ना, पूर्ण वर्ग है क्योंकि ये पूरा पूरा जोड़ा बन गया। और ये दो आ गया यहाँ से, यहाँ से सात आ गया, तो दो और सात का गुणा करें तो कितना आ गया, चौदह। कितना आ गया, चौदह। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दशमलव में था, क्वेश्चन किस में था, दशमलव में। यहाँ पर बस ध्यान रखिएगा कि दो अंक के बाद दशमलव अगर है तो यहाँ आप एक अंक के बाद दशमलव लगाएंगे। कितने अंक के बाद, एक अंक के बाद। तो ये आ जाएगा आंसर एक दशमलव चार का वर्ग है। इस तरह से हम लोग किसी भी संख्या के वर्ग को पता कर सकते हैं कि संख्या क्या पूर्ण वर्ग है कि नहीं है, और है तो किसका वर्ग है। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। आई हों तो लाइक ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.